गाइस क्या आपने ऐसी जगह बिजिट किया है जहां पर आपको पेरानॉर्मल एक्सपीरियन्स हुआ हो या फिर आपके साथ कोई पेरानॉर्मल एक्टिबिटी घटेत हुई हो हम अपने आसपास के लोगों से कई ऐसे किस्से सुनते हैं जिन पर बिस्बास कनना बहुती मुश्किल होता है लेकिन हकीकत में ऐसे किस्से एक हौपना कनवा हमें इन पर बिस्बास कनने के लिए मजबूर कर देते हैं पूरे बिस्वभर में ऐसी कई घटना घटने के दाबे किये जाते हैं जो दरसाते हैं कि आतमाय भी हमारे आसपास गुमती रहती हैं चलिए जानते हैं चीन के एक रहस्माई बसका सफर कनने का दावा कनने वाले लोगों की कहानी को और सोचते हैं एक बार फिर से कि क्या बास्ताओं में ऐसा होता है गाईस चीन के बीजिंग में मसहूर रहस्माई बस का सफन नाम से ये कहानी काफी टाइम से लोगों में इधर से उधर हो रही है 14 नवंबर की सर्द रात में एक ब्रद और एक जबान लड़का दोनों बस नम्मर 375 का इंतजार कर रहे थे दोनों के बीच नॉर्मल बात चल रही थी धंड की बज़ाय से सड़क सुनसान और कोहरे से ढकी हुई थी धीक 11 बजे उस रूट की आकरिवस नजर आती है बस इस्टॉप पर बस रुकते ही दोनों बस में बैठ जाते हैं वो पूरी तरह इसे खाली होती है और उसमें ड्राइवर और एक लेडी कंडक्टर के अलावा कोई नहीं होता वो लड़का आंगे ड्राइवर की पासवाली सीट पर बैठ जाता है और ब्रद बीच की सीट पर कुछ देर बादी बस आंगे इस्टॉप पर रुकती है कुछ देर बादी बस अचानक रुक जाती है और कुछ पर चाहिए उसमें ब्रद इनसान को खिलकी की तरप से बस में आती हुई दिखती है बस में रोसनी कम थी इस बजाए से उन्हें उसके चेहरे तो नहीं देख पाए लेकिन उनकी हालत देखकर ऐसा लग रहा था जैसे बीच वाले ब्यक्ती ने नसा कर रखा हो और दौनों साइड में लोगों ने उसे सहारा दे रखा हो बस फिर से चल पड़ती है और बस में बही सांती एक बार फिर से चाह जाती है बस चले हुए कुछी देर होती है कि उस ब्रद ब्यक्ती ने आंगे बैठे नौजवान से बहस करना सुरू कर दिया ये बही लड़का था जिसके साथ वो इतने आराम से इस टौप पर खड़ा होकर बात कर रहा था अचानक इस बदलाव से उनका चोगना लाजमी था लेकिन ब्रद ब्यक्ती की बातों ने उसे गिस्सा दिला दिया बात हाता पाई तक आ चुकी थी जिस बज़ाए से उसने बस में हंगामा सुरू कर दिया बस ड्राइवन ने परिसान होकर उन दोनों को ही बस से नीचे उतार दिया और बस आंगे बढ़ा दी बस में नीचे उतनने के बाद ब्रद ब्यक्ती अचानक पहले जैसे सांतों जाते हैं तब ही वो नौजबान उनसे पूचता है कि आपने बेबजय मुझे इतना जगडा क्यों किया ब्रद ब्यक्ती ने उसका हाथ पकड़ा और बोला बेटा मैंने तुमसे जगडा नहीं किया बलकि तुम्हारी जान बचाई है लड़का हैरान खड़ा को समझ नहीं पाता कि वो ऐसा क्यों बोल रहे थे उन ब्रद ने उसे पूरी कहानी सुनाई और कहा कि तुमने जिन तीन लोगों को कुछ दिर पहले बस में चड़ते हुए देखा था उनके पैर ही नहीं थे उनका सरीर हवा में तहर रहा था ये सुनकर लड़का बुरी तरह से कापने लगा फिर उस ब्रद ने उसे रहसमई बस का सफर और भूतों के सामने का किस्ता सुनाया दोनों ही पास के पुलिस स्टेशन पहुँचे और पूरी कहानी सुनाते हैं उनकी बास सुनकर पुलिस चौकी बाले भी सभी लोग उने पागल समझने लगते हैं दोनों ही चुपचाप अपने अपने घर चले जाते हैं लेकिन अगले दिन के अख़बार में उन्होंने जो छपा हुए पड़ा उसने उनके और पुलिस दोनों के होस उड़ा दिये जिस कमपनी की बस इस रूट पर चलती थी उसकी और से बस ड्राइवर और कंडक्टर के गाइब होने का दाबा किया गया था पुलिस ने आनन पानन में दोनों के पता तलास किये और दोनों ने मीडिया को अपनी कहानी सेयर की जिसके बाद पुलिस ने बस की तलास का काम सुरू किया अगले ही दिन बस के एक्षिडेंट की सूचना पुलिस को मिलती है ये बस बही होती है जिस रहस्मई बस का सफर उन दोनों नोजवान और ब्रद बक्ती ने किया था और पुलिस को बताया था बस को पानी से बाहर निकाला जाता है तो खौपनाग द्रस से देखने को मिलता है उसमें ड्राइवर और कंड़क्टर की लास मिलती है साथी तीन और सड़ी गड़ी लासे मिलती है चौका देने बाली बात ये थे कि मैच 48 गंटे में उन तीनों लासों को इसकदर सड़ जाना संभव नहीं था वो भी जब ड्राइवर और कंड़क्टर की लास सही इस्तिती में थी इससे लोगों में ये धारना फैल जाती है कि बास्ताओं में वो तीन सरीर प्रेत आतमाई थी लोगों में देहसत फैलने के लिए तीन सड़ी गड़ी लासे मिलना काफी नहीं था जब पुलिस ने उसकी डीजल टेंक की जाच की तो पता चला कि उसमें डीजल की जगाए खून भरा पड़ा है ये सब देखकर पुलिस विवाग भी खौप में आ जाता है और उन्हें उन दोनों की रहसमाई बसका सफरवाली कहानी सच लगने लगती है हैरान कर देने बाली बात ये थी कि बस अपने आखरी स्टॉप से करीब 100 किलोमीटर दूर जिंसान सेहर के पास नदी में मिलती है जबकि बस में इतना डीजल नहीं ताकि वो इतनी दूरी तै कर ले इस खबर को पढ़ने के बाद कुछ लोगों का मानना है कि बास्ता में भूत प्रेत का अस्तित्व होता है और इस घटना के लिए भी वो जिम्मेदार है लेकिन कुछ बातनों का आपस में तालमेल सही ढंक से नहीं बैट रहा है जैसी कि आपने गौर किया होगा कि पुलिस का कहना है कि बस के टैंक में डीजल की जगाए खुन भरा पढ़ा था बहीं दूसरी और एक्सपाइट का कहना है कि बस में इतना डीजल नहीं था कि वो इतनी दूरी तै कर सके इसके अलावा पुलिस को बस में सडीगली लास और सही कंडिसन में लास मिलती है तो सवाल ये उठता है कि क्या ये संबाव है कि वो सडीगली लास है उन्हें बस में मिली हूँ अगर वो ला से घटना इस तलकी आसपास मिलती तो उनका ताल मिल समझ में आता लेकिन इस तरह इसे नहीं अगर आपको कुछ समझ में आता है तो हमें कमिंट करकर जरूर बताएं और ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब करें